कि कंसीडर दा फंक्शन एफएक्स इजब प्राबिलिटी डेंसिटी फंक्शन तो ओविएसली इसमें एफएक्स दिया हुआ है तो हमने क्या बताया था यहां पर क्या होगा कंटीनिवर्स random variable is clear तो क्या है fx दिया हुआ है x y 4 यह किसके बीच में डिफाइन है 0 से 2 के बीच में और यह क्या दिया हुआ है 1 minus x y 4 इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं 1 minus x y 4 यह क्या है 2 से लेके 4 तक के लिए डिफाइन तो मैंने लाइन खीच रखी है वाइबर एकस बाइफ ओर वाइबर वन माइनस एकस बाइफ ओर यह वाली लाइन ड्रॉकर रखी है तो यह ग्राफ है यहाँ पर अगर आप टू रख रहे हो तो कितना दे रहा है यह नोट पॉइंट वन बाइटू देगा रही तो पहला फिर पूछ रहा है कि find prob 모डी टी एकसल बहुति हो इस्का नाव यहीं दे म्लेती स्लाइस दैन चल टूब उप कeszसे गरेटर द стंट अकल qnj ॥ यह पूछ जshaw लीए वाला इलाका हो गया इस दो यह क्या होगा प्रॉबिल्टी एक्स ग्रेटर टेन थैन और क्या है 1 से लेके 3 तो 1 से लेके 3 का इलाका ये वाला हो गया आपका सारा, right clear फिर पूछा है x less than 1 और x greater than 3 तो obviously ये वाला area हुआ और ये वाला area हुआ तो basically हमें क्या निकालना होता है integration करके area ही count करते हैं हम लोग यहाँ देखें चाहें तो हम probability density के जो fundamental है या continuous random variable के उनको लगा कि हम question करेंगे और integration लेंगे तो हो जाएगा लेकिन हम वैसे ना करें तो ज्यादा better है हम यहाँ पे हमने figure बनाया है इसलिए क्योंकि हम आप लोगों को visualize करवा सकें एकदम कि basically इन चीजों के मतलब क्या है, right तो सबसे पहले वो क्या मांग रहा है कि ये क्या एक valid PDF है तो valid PDF का मतलब क्या होता है इस total जो हमारे पास reason है ये हमारा क्या है total reason इस reason की probability कितनी होनी चाहिए one के बराबर होनी चाहिए तो हम कैसे करते हैं देखते हैं तो यहाँ पे area area निकाल लेते हैं integration करना यूज करें half base into height basis height is one by two तो this is one आ गया तो हम ये कह सकते हैं कि इस पूरे functions के लिए हमारा ये PDF जो हमने design किये थे वो दौनों क्या हैं सही है क्यों क्यों हमारा area क्या आ रहा है one के बराबर आ रहा है अगर हम ऐसे करके देखते area निकालते तो मुझे क्या करना पड़ता 0 से लेके पहले मैं यहाँ तक function design करता 2 तक 0 से 2 के बीच में क्या है x by 4 dx प्लस आगे क्या करना पड़ता मुझे 2 से आगे बढ़ता हमें कहा तक के लिए 4 तक के लिए फिर क्या आता हमारे पास 4 minus x by 4 dx इनको जब हम add करके देखते तब भी हमारा क्या आएगा one आएगा तो उससे better हमें area of triangle निकालनू तो visualize भी हो रहा है और इस integration की जरूरत भी नहीं पड़ेगी तो हमेशा ध्यान रखना है कि अगर question simple है तो make the geometrical picture और geometrical picture से आप easily calculate कर सकते हो तो हमने पहला question तो समझ लिए आप दूसरा देख लेते हैं दूसरे में क्या पूछा है x less than one the probability x less one तो x less than one का कौन सा इलाका है ये वाला reason आ गया ये reason हमको क्या है हमने पहले ही बता दिया है कि x less than one है तो इसका area निकाल देते हैं तो area क्या होगा या तो हम ये करें या क्या करें 0,2,1 और इस बीच में function हमारा क्या है ये वाला है इस तरह से कर सकते हैं उससे better है हाप base into height कर दें cause ये triangle बन रहा है तो हम कैसे कर सकते हैं 1 by 2 into 1 into 1 by 4 कितना आ गया 1 by 8 निकल आई value हमारी clear है the next third question कर लेते है probability x greater than 3 ये क्या होगा देखते हैं x greater than 3 वो तो इसकी बात कर रहा है तो obviously या तो क्या करो 3 से 4 के बीच में आप ऐसे करो 3 से 4 और 3 से 4 के बीच में कौन सा function है वो ये वाला function है इसका क्या कर देंगे हम integration ले लो तो हमें क्या मिल जाएगा area मिल जाएगा लेकिन हमें ऐसा नहीं कर रहा है क्योंकि इसमें time लग रहा है तो इससे better x greater 3 निकालना है तो निकाल देते हैं आपे तो देखिए ये height क्या है 1 by 4 है ये height क्या है 1 by 4 और ये distance क्या है 1 तो half base into height कर सकते हैं तो यहां कितना आगे half into 1 into 1 by 4 बराबर 1 by 8 हमको x greater than 3 भी क्या मिला 1 by 8 अब देखते हैं उसने क्या पूछा है probability 1 से लेके 3 तो probability 1 से लेके 3 का इलाका तो ये है 1 से लेके 3 का इलाका ये है देखिए यहां पर probability 1 से लेके 3 का reason ये हो गया तो इस reason का हम नाम दे देते हैं यहां पर जो reason है यह जो मैंने dark किया है यह reason है probability 1 से लेके 3 के बीच का तो इस reason को अब कैसे करें तो हम क्या करें हमको इस reason की probability पता है हमको इस reason की probability पता है one मैंसे इस reason की probability और इस reason की probability अगर subtract कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा one से लेके three का reason मिल जाएगा तो it's better है वो जादा अच्छा रहेगा तो देख लेते है probability one से लेके three की क्या होगी तो यहाँ पे क्या करना होगा देखिए यहाँ पे तो 1-probability x less 1 minus probability x greater than 3 कर सकते हैं तो यहाँ पे हम अब calculate कर लेते हैं तो क्या मिलेगा 1-1 by 8-1 by 8 1-2 by 8 is 6 by 8 is 3 by 4 यह निकल आया हमारा 3 by 4 clear एतना बात अब देखिए वो क्या चाहता है हमने यह निकाल दिया हमको सारी चीजे मिल गई हमको यह भी मिल गया यह भी मिल गया अब यह रह गया है हमारा तो यह क्या है देखते हैं तो उसने पूछा हुआ है कि probability x less than equal 1 and x greater than यह और पूछा है तो और का मतलब क्या है union और union में क्या करते हैं हम लोग add करते हैं probabilities का तो हम क्या करें यहाँ पे probability of x less than 1 plus probability of x greater than 1 तो कितना आ गया 1 by 8 plus 1 by 8 बराबर 2 by 8 बराबर 1 by 4 इस दा आंसर तो बैटर है कि आप यह तो curve को plot कर दो अगर easy दिये integration के थुरू निकालेंगे भी हम उस तरह के questions भी यहाँ पे explain करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर इस तरह से पूछा जाए तो आपको easily visualize ओड़ गया कि जो area ही है वही उसकी क्या है probability है तो हम area निकाल देते हैं तो probability हमको मिल जाती है तो आज के बाद यह ध्यान रखें जो लोग integration को पढ़ते हैं कि वो क्या है area है बिलकुल गलत पढ़ते हैं integration का मतलब होता है algebraic summation of this geometrical figure राइट तो algebraic summation लेना है हमको यहाँ पर probability किसके बराबर है इसी के covered of area के बराबर है तो यह सारा हमने कर लिया अगर और की बात कर रहा है तो 1 भाई 4 आ गया क्योंकि दोनों event को क्या कर देंगे add कर देंगे यह अलग event है और यह अलग event है question if x is a continuous random variable whose probability density function is given by fx equal k 5x minus 2x square और यह कहां पर define है 0 से 2 के बीच में define है और otherwise के लिए यह क्या है 0 है right clear और हमको क्या निकालना है probability x greater than equal 1 clear है ध्यान रखिए यहां पर तो हम कैसे करेंगे यहां समझते हैं यहां पर तो हमको क्या निकालना है पहले वो देखते है probability x greater than 1 यह चाहिए है तो हम थोड़ा continuous random variable को एक बार refreshment कर देते हैं क्योंकि आप लोगों को हो सकता है शायद memory से निकल गया हो continuous random variable को एक बार सबसे पहले देख लीजिए हमेशा यह interval पे ही define होगा राइट बताया हुआ है आपको previous वीडियो में दूसरी बात जो सबसे important बात है continuous random variable की probability में कि अगर a से b के बीच में define है तो हम कैसे करते हैं a to b function fx dx यह होता है अपका अगर कोई आप से पूछ रहा है कि probability x greater than 1 है तो वो क्या मांग रहा है तो अभी यहां देखते हैं तो हम direct पहले rule apply करते हैं क्या है तो क्या मांग रहा है वो 1 से लेके 2 क्योंकि maximum यहां जितना होगा वही लिखेंगे अप लोग यह ध्यान रखिएगा शुरूबात कहां से हो रही है 1 से और 1 से 2 के बीच में भी function हमारा क्या define है यह वाला function define है अगर वो यहां 0 से 2 करता तब भी यही function होता अगर वो 1.5 से 2 करेगा तब भी यही function होगा function कब बदलेगा अगर वो कहता है 2 से 3 तो otherwise के बीच में क्या है function हमारा 0 हो जाएगा उसके लिए कोई भी value नहीं मिलेगी तो 1 से 2 की value क्या है 5x minus 2x square dx यह आगया आपके पास इसका मतलब यह हुआ कि यह जो probability आनी चाहिए वो कैसी आनी चाहिए वो numerical value आनी चाहिए क्योंकि हमको पता है कि probabilities define only 0 to 1 इसके यह बस आज का सच है कि 0 to 1 के बीच में define होती है अगर आप आगे जाएंगे तो negative probability भी होता है और negative distribution भी होता है तो यह numerical value है तो numerical value निकले कैसे क्योंकि हमारे पास यहाँ तो value k में मिलेगी integration करके तो हम क्या करें को एक fundamental हमने तुमको सिखाया है वो fundamental को मैं mark करता हूँ और यहाँ पे key point के तौर पे लिखता हूँ उसको ध्यान रखना है जब भी आप first जाएंगे तो क्या use करेंगे minus infinity से plus infinity fx dx किसके बराबर होगा 1 के बराबर क्योंकि हमको पता है के total area का summation 1 के बराबर होता है सारी events का या और या a से b के बीच में जो भी function दिया हुआ है उसका integration करके देख लो वो किसके बराबर होगा 1 के बराबर होगा तो यहाँ पे हम क्या करें यह भी तो कर सकते है कि 0 से लेके 2 के बीच में function तो हमारा यह यह कितना है 5x minus 2x square बराबर किसके हो जाएगा यह 1 के तो हमने क्या बताया था discrete में 1 वाला formula और continuous में 1 वाले formula को हमेशा क्या करके रखेंगे memory में दिमाग में रख लीजिए इसको memorize कर लीजिए इसको हमेशा के लिए clear तो हमने कर दिया 1 तो अब यहां से k की value निकल आई हमारी k की value आईगी हमारी 3 by 14 यह निकाल सकते हैं आप लोग integration का सहारा लेके 3 by 14 अब क्या करेंगे आगे बढ़ते हैं तो अब हम क्या करें यहां पर 3 by 14 मिल गया हमको अब यह 3 by 14 में यहां रख देता हूं तो probability x greater than 1 क्या आएगा 1 से लेके 2 integration का part आप लोग खुद करिए तो यहां पर क्या आएगा 1 से लेके 2 3 by 14 5x minus 2x square dx अब क्या करें हम यहां पर तो अब यहां पर k की value रख दी आप इसका integration करोगे तो यह numerical value दे देगा और वो numerical value क्या होगी 17 upon 28 right this is the answer तो यह ध्यान रखना है कभी भी इस तरह के question पूछे जाए तो आप logically चीजों का ध्यान दें अगर यहां पर k है तो सबसे पहले क्या करें हम उस k की value निकालें और k की value के लिए मैंने तुमको सबसे important fundamental के discrete random variable में भी 1 होता है और continuous random variable में भी 1 होगा तो k बराबर निकलेगा 3 by 14 और x greater than 1 कितना हैगा 17 by 28 question number 4 और यह gate में आया हुआ है और बहुत ही important question है इसमें पूछा है the variance of the random variable x with pdf is this obviously यह function किस पे fx है तो यह कैसा random variable है continuous random variable अब हम देखते हैं यहाँ पे कि इसको कैसे solve करेंगे तो हमको क्या निकालना है उसने क्या पूछा है variance तो हमने क्या बताया था कि variance vx बराबर क्या होता है ex square minus ex का whole square clear अब देखें यहाँ पे कैसे करेंगे तो ex square भी हमने आपको बताया क्या है मैं previous lecture में सारी चीज़े मैंने बताई हुई है क्या है a to b x square fx dx it's done और e of x क्या है और e of x क्या है a to b x fx dx यह दौना चीज़े हमारे पास है तो सबसे पहले अब ध्यान देना है अगर electronics हो या electrical हो या communication हो या mathematics हो या physics हो कोई भी हो चीज़े तो सबसे पहले हम function पर ध्यान दें कि function क्या है हमारा तो function is half mod x e की पाबर minus mod x अब हम क्या कर सकते है हमारे पास यहां पर है half mod x e to the power minus mod x तो obviously जागर हम integration लेंगे और यह कैसा function है absolute value function है कैसा है absolute value इसका मतलब क्या है देखते हैं थोड़ा mod के बारे में this function is absolute value function देखते हैं इसका physical significance क्यों है भाई हम mod क्यों पढ़ते हैं क्या जरूर रहते हैं तो यहां समझते हैं अगर कोई व्यक्ति बोल रहा है x तो इसका मतलब है वो distance के बारे में बात कर रहा है because क्योंकि किसी भी number को हम distance के form में देखते हैं और अगर वो mod x की बात कर रहा है तो वो क्या है basically functions को क्या करना है piecewise break करना है x greater 0 less than 0 यही आया आपका इसका मतलब यह हुआ यह कैसा function है x तो simple था बट यह compound function है पहले इस function की वारी में जाने हम अच्छे से तब हम कर पाएंगे इस पर related 2 या 3 question है तो आपको आसानी रहेगी यह compound function है कैसे compound है क्योंकि एक simple function यह है और एक simple function यह है तो 2 simple function है इनको joint करके मैंने क्या बना लिया है compound function बना लिया है और जब भी कोई x की बात करेगा तो distance की बात कर रहा है और जब भी कभी भी वो mod की बात करेगा तो mod का मतलब mathematically क्या है displacement तो यहां समझ लिए जी mod हमेशा displacement में होता है और normal number हमेशा distance में होता है clear है तो हमने mod को break कर लिया क्योंकि यह absolute था x minus x x greater 0 और x less than equal 0 तो अब हम mod को सबसे पहले plot करेंगे और देखेंगे कि mod का graph क्या है क्योंकि mod में कहीं पर problem आ रही है क्योंकि modulus function का अगर हम integration लेंगे तो problem आएगी problem क्या आएगी वो भी अभी चीज़ देखते है इसका graph plot करते है इसका derivative क्या होगा इंटीग्रेशन की tricks क्या हो सकती है वो सारा मैं अभी explain करता हूँ अभी तक हमने देख लिया mod के बारे में कि modulus जो है basically क्या है या तो x हो सकता है या minus x हो सकता है greater 0 होगा या less 0 होगा अब मैं अगर आप लोगों से पूछूं कि इसका derivative क्या होगा तो कुछ लोग क्या बताएंगे मुझे पता है 99% लोग इसका 1 और इसका minus 1 this is wrong क्योंकि आपने 0 के बारे में तो कुछ बताए ही नहीं आपने greater पे भी कर दिया मैंने graph plot करता हूँ सबसे पहले y बराबर x-line है graph ऐसा आएगा आगे चलके मैं genic education पे curve tracing के भी videos plot करूँगा तो उन पे आप देख सकते हैं upload करने पे यहाँ पे minus x से तो कहा आएगा यह आगे और obviously अगर mod लगा हुआ है इस वाले reason को हम क्या करतेंगे modulus यह नीचे जो lower half है वो cancel हो जाएगा सिर्फ upper half पे ही क्या बनेगा आपका graph possible होगा तो this is a upper half graph चारी जगे possible होते हैं upper half, lower half, right plane, left plane यह हम लोग control में भी पढ़ते हैं तो यहाँ पे upper half, lower half तो upper half पे graph बन गया हमारा तो अब हम देखते हैं यह तो क्या है y बराबर x और यह क्या है y बराबर minus x लेकर हमें इसके बारे में कोई information नहीं है 0 के बारे में तो हमने यह तो बता दिया हमने यहाँ पे यह तो कर दिया है कि यह y बराबर x है और यह y बराबर minus x है तो मैंने क्या किया, मैं 0 के बारे में कोई information नहीं है, तो व्यक्ति क्या कहेगा, इसका dy upon dx क्या आना चाहिए, एक आएगा 1 और एक आएगा minus 1, right, x greater 0, x less than equal 0, but this is a wrong, यह 50% तो सही है, इसका answer के dy upon dx 1 और minus 1 आएगा, but wrong है, कैसे करेंगे, अब देखते हैं आपे, क्यों, क्योंकि इसमें 0 के बारे में कोई information नहीं है, आपको बताना पड़ रहा है, कि 0 पे यह क्या है, undefined है, अब वो कैसे undefined है, वो चीज़ हम समझते हैं, ऐसा समझ लीजिए, कि अगर मैं यहां से torch से रोशनी डालता हूँ, अगर यहां हलका सा भी एक hole होगा, तो यह रोशनी इसके अंदर चली जाएगी, और यह reflect नहीं होने देगी इस graph को, जब इस graph को reflect नहीं होने देगी, तो इस point पे infinite tangent draw हो जाएंगे, इसका मतलब क्या होगा, और function derivative तभी हो सकता है differential, जब उसकी क्या हो, unique tangent हो, तो अगर unique tangent होगी, तभी हमारा function क्या होगा, defined होगा, तो अब हम क्या करते हैं, यहां पे तो infinite tangent आ रही है, इसका मतलब यहां पे function क्या है, मेरा unstable है या not defined है या derivative यहां पर exist नहीं कर रहा है लेकिन यह हमारे question में नहीं दिखाई दे रहा जो answer हमने लिखा है 1-1 इसमें 0 के बारे में कोई information नहीं है तो कैसे लिखा लेंगे देखिए हैं यहां पर y बराबर हम ले लेते हैं mod x मैं एक simple method बता देता हूँ उससे ही कर लेना आप लोग तो dy upon dx क्या होगा x square दोनों तरफ पहले square कर दो it's better y square बराबर x square 2y dy upon dx बराबर 2x and dy upon dx बराबर x by y तो यहां पर क्या मिला dy upon dx बराबर x upon mod x आगे हमारे पास x upon mod x हो सकता है या और mod x upon x भी हो सकता है इससे कोई फर्क है नहीं पड़ेगा इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं आप mod x की positive value लेता हूँ तो dy upon dx क्या आ रहा है 1 अगर मैं negative value ले रहा हूँ तो क्या आ रहा है minus 1 अगर मैं 0 ले रहा हूँ तो यह क्या होगे undefined इसका मतलब यह हुआ कि यह अप गलत है आप लोग जो पढ़ते हैं वो गलत है derivative क्या हुआ आपका dy upon dx बराबर क्या आजाएगा आपका x by mod x और mod x by x जब calculus पढ़ेंगे तो derivative integration सबको detailed में पढ़ेंगे इनकी क्या मतलब होते हैं ना कि इनको रटो कि dy upon dx निकाल दिया तो यह कोई बड़ी बात नहीं है आप इन चीजों की मतलब भी सीखना है क्योंकि engineering में हमको कैसे use करना है वो चीज भी जानना है अब देखें यहाँ पे तो हमने function निकाल दिया हमको यह पता चल गया कि mod में कहा problem आने वाली है 0 पे problem आने वाली है यह problem आ आते हैं easily handle out it fx equal half mod x e to the power minus mod x right तो अब हमने graph को भी देख लिया सब कुछ देख लिया हमारे पास इसमें इंटर्वल है नहीं है define क्योंकि continuous से इंटर्वल होना चाहिए तो मैंने क्या बताया इंटर्वल क्या लेंगे माइनस infinity से plus infinity और open रखना भी या closed मत कर देना इसको right तो अब हम कैसे करेंगे अब इसके integration लेते हैं तो सबसे पहले मैं इसका expectation निकालू फिर इसके बाद e x square निकालू तो देखो कैसे करेंगे e of x e of x क्या होगा यहां समझे माइनस infinity to plus infinity right fx into x dx यहीं तो हमने पढ़ा था कल अब इसमें क्या करना है minus infinity to plus infinity x क्या है ऐसे ही है into function क्या है लिख लेते हाफ mod x e to the power minus mod x dx यहीं आएगा अब देखो अब यहां पर थोड़ा करना सीखिए आप लोग इस तरह के कम से कम electronics में communication में तीन से चार question मिल जाएंगे और gate की बहुत सारी problem में इस तरह की problems का use है तो इसलिए मैंने एक बहुत tough problem उठाय हुआ है जिससे की easily आप सारी चीज़ें समझ पाऊ यह कर लिया minus infinity से infinity की तरफ अगर मैं चलता हूँ यहां देखो ध्यान से क्या है function does not exist clear है तो यहां रुख जाओंगा मैं तो इससे better है मैं क्या करूँ यहां रुख गया मैं तो एक इतना area एक तो यह निकाल दूँ मैं इसके बाद इसको छोड़ देता हूँ मैं फिर यहां आ जाता हूँ मैं और इसके बाद यह वाला area calculate कर देता हूँ इन दौनों area का सम कर देता हूँ तो हमारा क्या निकलाएगा basically minus infinity से infinity तक का जो भी expectation है वो आ जाएगा तो अब देखते हैं यहां पर कैसे करेंगे यह लाइन क्या है और यह लाइन क्या है चलिए अब देखिए यहां पर कैसे break करेंगे don't worry बिल्कुल panic नहीं होना है confused नहीं होना है calm down एक इसे ही रहेगा हाफ दिक्कत कहां नहीं मॉडलस में क्योंकि मॉड क्या है अपना behavior देखेगा यहां पर मॉड को हमें यहां क्या चेक करना है इस मॉड का हमें यह चेक करना है इसका behavior क्या है क्योंकि मैस only interested behavior के लिए ना कि यह quantitative value यहां 5 आ जाए 6 आ जाए से कोई फरक नहीं तो behavior क्या है इसका negative है इस graph का यहां देखेए y equal अगर mod x graph है तो minus infinity से 0 तक के reason में क्या है यह negative है तो यहां क्या कर सकते है half minus x clear और यहां पर क्या किया e to the power यह भी negative निकलेगा तो negative negative positive बन जाएगा और काम हो जाएगा clear plus परेशान होने कि कोई भी आवशक्ता नहीं है easily हो जाएगा question 0 से infinity is right अब यहां क्या आया x into half अब देखिए यह minus तो यहां तक तो positive negative था बट यहां पर positive है तो हम उस positive को लिख लेते हैं e to the power minus x dx आगया अब बच्चे बहुत सारे integration इसमें confused हो गया वही कैसे करें इनको क्या करना है खुत आसान है अभी मैं सिखा देता हूं सारी within एक line के यंदर सीख जाएंगे आप लोग तो यहां देखो अब क्या मिला हमें minus infinity to 0 यह क्या आगया minus x square by 2 e to the power x dx प्लस 0 से infinity x square by 2 e to the power minus x dx तो graphical presentation एक बार और देख लेते हैं यहां पर यहां पर क्या है this is point 0 this is y equal x and this is y equal minus x तो हमारा derivative क्या मिला था है dy upon dx बराबर x upon mod x clear x upon mod x या mod x upon x एक ही चीज़ है या तो आप first principles इसको निकाल दीजी या मैने जो method बताया है उससे कर लीजे राइट तो अब देखें यहां पर हमारा derivative exist कर रहा है यहां पर भी derivative exist कर रहा है बट यहां पर derivative क्या है not defined और जहां पर derivative not defined होगा इसका मतलब वहां पर not integrable होगा वो integrate नहीं हो सकता है clear है इतना बात जो जहां पर किसी भी function का derivative not defined होगा इसका मतलब वह function कैसा होगा non differentiable अगर वह function differentiable नहीं है तो इसका मतलब क्या है वह integrate भी नहीं हो सकता है कैसे क्योंकि हम उसी function का integrate कर पाते हैं जिन functions को हम derivate कर सकते हैं तो यह अगर यहां पर defined नहीं है तो इसका मतलब इसका integrate नहीं हो सकता था तो इसके integration के लिए मैंने क्या किया यहां पर minus infinity से 0 ले ली range और 0 से infinity ले ली range और इसको क्या कर दिया मैंने sum कर दिया तो यह area हमको easily calculate कर लेंगे तो यह हमारा क्या निकल आया e of x निकल आया अब हम निकालते है e of x square क्या है तो obviously x square में सिर्फ हमें x का multiply करना है क्योंकि हमको पता है कि x square क्या था हमारे लिए x square fx dx के बराबर है minus infinity 2 plus infinity तो अब यहां क्या करेंगे अब देखिए यहां पर तो minus infinity से 0 तो सरफ x का ही तो multiply करना होगा तो यहां बस x का multiply करते हैं तो क्या मिला minus x cube by 2 e की power x dx plus 0 से infinity x cube by 2 e to the power minus x dx अब बहुत सारे बचे जो है इस integration को करने में घवरा रहे हैं लेकिन घवराने की कोई जरूर नहीं है अभी trick series लगाएंगे तो आपको बताते हैं अभी तो variance इसका क्या मिलना चाहिए हमको e of x square minus e x का whole square राइट यह आएगा तो आप देखते हैं इस integration के shortcuts क्या हो सकते हैं पहले मैं shortcut बताऊंगा फिर आप लोग आराम से कर लिए अपने घर पर बैठके practice तो इसके shortcut क्या है मैं एक मैं अभी सारे explain कर देता हूँ आपको देगें यहां पर सबसे पहले मैं trick series जो है मैं कर आपको हर वीडियो में एक-एक मिल सकती है trick series तो सबसे पहला trick देखते ही कैसे करना है यहां तो यहां ध्यान से समझिए trick series को कैसे किया जाएगा सबसे पहले माल लीजे आपके पास कभी भी अगर lnx का integration आ जाता है तो कैसे करोगे तो देखिए कुछ लोग क्या करेंगे इस lnx के साथ into one करेंगे फिर integration भाई parts लगाएंगे तब तक बहु को explain करता हूं पूरी trick series को एक बार फिर हम उस question को बहुत तुरंट कर लेंगे हाल की हाल तो यह trick series यहां देखिए अभ्यान से अगर आपके पास कभी भी आई बराबर lnx आता है तो आपके पास वैसे भी बहुत कम समय है तो integration को कैसे solve करेंगे यहां देखते हैं एलन कभी भी आ जाए तो इसको deal एलन में नहीं करना है एलन किसका इनवर्सली है basically exponential function का तो हम क्या करें इसको exponential में ले जाते हैं क्यों ले जाते हैं कि अगर इसको हम exponential में ले जा पाए तो इसका मतलब यह होगा क्योंकि जिस function का derivative और integration same है वह exponential function तो वह बैटर रहेगा आपके लिए यहां देख लेते हैं ध्यान से तो कैसे करेंगे यहां पर आया एलन एक्स बराबर क्या आगया हमारा टी ले लिया मैंने तो यहां क्या मिला एक्स बराबर एकी पावर टी तो यहां मिल गया हमें लगनी है यहां देखिए यहां लगानी है हमारे पास आई मिल गया है टी एकी पावर टी यहां से देखिए इन दोनों functions में ऐसा कौन सा functions है जिसका derivative 0 होगा इसका मतलब derivative becomes 0 तो वह obviously कैसा function होगा algebraic होगा क्योंकि algebraic की ऐसा function है जिसका कुस्तन के बाद derivative क्या हो जाता है जीरो हो जाता है तो यहां पर हम लिख सकते हैं algebraic function इसका मतलब यह क्या है आपकी algebraic function this is called a restrictions के एक function हमेसा कैसा होना चाहिए यह मस्ट है algebraic one function हमेसा क्या सचाहिए आपको एलजबरायक होना चाहिए इसके बादी कर सकते हो बरना आप नहीं कर सकते तो अप कैसे करेंगे देखिए यहां T रख लिजिये यहां E की पावर T रख लिजिये यहां T रख लिजिये तो अप कैसे करना होगा देखो यहां पर इसका मैं लिऊंगा derivative और इसका क्या करूंगा मैं integration इसका मुझे derivative लेना है और इसका मुझे integration करना है ध्यान रखना है और derivative तब तक करना है जब तक becomes 0 ना हो जाए clear इतना बात तो हम कैसे करेंगे अब देखिए 1 0 यहां क्या है यही की poverty यही की poverty आगया इतना अब हम क्या करें multiply कर दें जो rule मैंने लिखा है right hand side पे integration रहेगा और इसाथ पे क्या रहेगा आपका left hand में derivative अपनी बुद्धी लगा के integration और derivative को convert ना करें वरना answer गलत हो जाएगा तो यहां क्या कर दिया मैंने plus और यहां कर दिया minus तो अब इनका multiply करना है यह multiply है basically multiply कैसे करेंगे तो i बराबर क्या है t e की poverty minus e की poverty तो यहां t minus 1 e की poverty this is the answer is t is ln x minus 1 e की power ln x I think आप लोगों को याद आगया होगा जिन लोगों ने 12th में पढ़ा होगा x into ln x minus 1 तो यह याद रखना है कि हमेशा एक function algebraic हो और एक function कोई साभी हो तो हम integration निकाल लेंगे just example i बराबर i बराबर x cube into e की power minus x dx अभी इस तरह गई integration हमको करना है तो इस तरह गई integration को कैसे करें देखिए यहां पर इसका क्या कर दें derivative इसका क्या ले लें integration तो बस आगया answer x cube e की power minus x इसका derivative ले ले लेते हैं और इसका integration कर लेते हैं तो यहां देखिए कैसे आएगा 3x square 6x कितना आगया 6 0 यहां कितना है minus e की power minus x e की power minus x minus e की power minus x e की power minus x आगया हमरे पास अब हमको answer लिखना है क्या आएगा OEV I late rule वगयरा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है आपको आप इस तरह से कर सकते हो plus पहला दूसरा minus plus और minus answer लिख लेते हैं भई answer क्या होगा minus x cube e की power minus x minus plus 3x square e की power minus x minus 6x e की power minus x minus 6 e की power minus x is the answer I think 60 seconds से 60 seconds से ज़्यादा time नहीं लगेगा एक बार चेक कर लेते हैं plus minus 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 3x square e की power minus x यहाँ पर आंसर निकाल सकते हैं gate में भी कई सारे integration by parts के question आ जाते हैं तो ऐसे करने की कोई आवशकता नहीं है जर्नली आईलेट नहीं भी जानते हैं तो आप कर सकते हैं just like example is x square sin x यह कैसे करेंगे तो आप देखीए यहाँ पर इसका d करना है इसका क्या करना है हम लोगों को d is the derivative और इसका integration तो लिख लेते हैं x square sin x यहाँ पर क्या किया मैंने इसका d differentiation और इसका integration तो यहाँ क्या मिला 2x यहाँ क्या आया माइनस cos x यहां के आए है 2, यहां के आए है 0, माइनस साइन एक्स, और यहां के आगया, कॉस एक्स, clear, अब इसका आंसर अगर लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, देखिए है, यहां पर वो ही पुराना फंडा, close like eNER cost X, plus 2 X sign X, plus 2 cos X, I think this is a very interesting trick, आप तुरन्त within seconds के अंदर में कोई भी integration, लिख सकते हैंघ, इतना ध्यान रखिएगा, तो आप हम questions पे पहले remind करके जाते हैं, होओं पे question पे, और question को मैं बता के फिर आगे हम एक trick और को बताते ही, minus ex का whole square अब आप लोग खुद करिये घर पे जाके एक बार तो same trick लगाके तो ex आपको मिलेगा 0 और हमारा ex square मिलेगा हमको 6 clear है? तो हमारा variance क्या हो गया? variance 6 minus 0 कितना निकल आया? equal 6 तो answer is 6 अब हम क्या करते हैं? अभी तक हमने एक तो देख लिया कि इस तरह कि अगर function आ गए तो हम क्या करते हैं? easily solve कर लेते हैं कि उसमें एक derivative क्या हो रहा है? 0 बन रहा है, right? लेकिन अगर दोनो functions अगर 0 नहीं हो रहे हैं तब कैसे करेंगे? किस ट्रिक्स को भी देख लेते हैं यहाँ पे तो ट्रिक्स सिरीज e की power x sin x और e की power x cos x और I think जब आप लोग Fourier, Laplace, कैसी बे functions को पढ़ते हैं electrical में तो 50% से उपर function सारे exponential plus trigonometric ही है तो यहाँ पे क्या करना है? या तो exponential हो एक function plus दूसरा trigonometric हो right? यह क्या है हमारी restriction this is called a restriction, right? तो यह restriction है, हमेशा ध्यान रखना है कि एक function क्या होगा? exponential और दूसरा क्या होगा? trigonometric, right? तो अब हम कैसे करेंगे? यहाँ देखी एक question लेते हैं और explain करते हैं e की power x sin x dx अगर कुछ बच्चों को याद होगा तो 12th में इस integration को हमें दो बार करना पड़ता है, कम से कम एक page का बनता है, लेकिन हम यहाँ पे एक line में ही इसका answer लिखना सीखेंगे अब यह देखेंगे कैसे करना है इसको तो यहाँ समझिए, e की power x, sin x तो यहाँ देखिए ध्यान से हमको यह चेक करना है, check check periodic function क्या हम पहले यह चेक करें, इन दोनों में periodic कौन है तो हमको यह पता है कि periodicity हमारी sine और cos के अलाबा किसी में नहीं है तो हम पता पहले से ही है कि हमारे लिए periodic functions वो कौन से हैं हमारे, sine और cos और electrical में या electronics में 50% से उपर functions चाहें 4-year हो, चाहें laplace हो, चाहें कैसे भी हो, the maximum functions क्या हैं आपके, exponential plus trigonometric है, तो check कर लेते हैं कि periodic functions कौन सा है हमारा, sine x है तो जो function हमारा periodic है हमारा periodic है, उस function का हम क्या करेंगे integration लेंगे, उस function का क्या लेंगे हम integration लेंगे, clear, उस function का क्या लेंगे integration, तो बस अब करके देखते हैं, e की power x यहां रख लेते हैं और sin x यहां रख लेते हैं तो इसका क्या करना है हमें derivative लेना है और इसका क्या लेना है हमें integration लेना है Right, clear हमेशा जो function sin और cos में होगा उसका integration लेंगे और another functions का derivative लेंगे तो बस अब देखिए यहां पे कैसे करना है e की पावर x का derivative e कि बावर x e की बावर x का derivative sign x का leverage sign x का integration minus cos x minus cos x का minus sign x जब भी sign x आ जाएगा repeat कर जाएगा the repeat itself यहां देखिए द्यान से repeat itself वहीं पर हम अपने process को क्या करतेंगे stop करतेंगे process को क्या करतें हम रोक देते हैं यहीं पर प्रोसेस को रोग दिया अब आंसर लिखना है तो बस आंसर लिखे लेते हैं तो आंसर कैसे लिखा जाये का मिन-असर लिखते हैं क्या ऐगा आई आई बराबर सृमझय कुई है और सैक्स माइनस माइनस प्लैस की पावर X, Sine X, अब देखिए एक हमारा की पॉइंट है, जो ट्रिक है, हमारी क्या है, जहां पर हमने इस टॉप किया है, उसके फ्रंट में जो फंक्शन रखा हुआ है, उसका क्या करते हैं, मल्टिप्लाई करते हैं, विथ इंटीग्रल Sine, मैं एक और एक्स्प्लेइन कर दूँगा, अगर नहीं समझ में आएगा, तो हम क्या करें, इसका मल्टिप्लाई करते हैं, इंटीग्रल साइन लेके, तो माइनस E की पावर X, Sine X, और ये किसके बराबर है हमारा, आई के बराबर है, तो माइनस E की पावर X, Cos X, E की पावर X, Sine X, माइनस I, I, तो कितना बन गया, 2I? तो I think लगता है कि इससे ज़्यादा फास्ट नहीं हो सकता है, विदिन आप, 60 सेकंड्स के अंदर आप, कोई भी इंटीग्रेशन आप, इसका कैलकुलेट कर सकते हैं, अभी एक एक्जाम्पल और देख लेते हैं, क्योंकि इसके बाद देखेंगे, questions, probability के, तो ज़्यादा बेटर है, कम से कम अटलीस्ट आपको ट्रिक दिमाग में जानी चाहिए, यहाँ पे आ गया है, एकी पावर एक्स, साइन, कॉस्ट टू एक्स, एक बार कॉस्ट का भी करके देख लेते हैं, तो रटने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग रटते हो, एकी पावर एक्स, बाई यहाँ क्या आगया, एकी पावर एक्स, एकी पावर एक्स, यहाँ क्या आए, माइनस, प्लस साइन, टू एक्स डिवाइड, तू, यहाँ क्या आए, माइनस, कॉस्ट टू एक्स डिवाइड, फूर, राइट क्लियर, अब हम क्या गरें, आंसर लिख लिए थे, इस बेटर, यह answer आ गया बस तो यहाँ पर क्या आएगा प्लस यहाँ क्या आएगा माइनस कुछ भी हो सकता है 2x भी हो सकता है ऐसा नहीं कि सर ने x लिया है तो xc होगा यहाँ कुछ भी हो सकता है तो i बराबर क्या आएगा देखते हैं e की पावर x sorry e की पावर x sin 2x divide 2 plus e की पावर x cos 2x divide 4 फिर हमने क्या बताया था इसका और इसका क्या कर देंगे multiply with with integral sin clear तो यह sin लगा देते हैं तो यहाँ क्या आएगा minus 1 by 4 e की पावर x cos 2x यह किसके बराबर है i के बराबर है तो यहाँ क्या आगया i plus i upon 4 बराबर e की पावर x sin 2x divide 2 plus e की पावर x cos 2x divide 4 आगया हमारे पास अब क्या करें हम तो i बराबर क्या आएगा यहाँ क्या मिला 5y by 4 तो 4 by 5 हो जाएगा 4 by 5 e की पावर x sin 2x divide 2 e की पावर x cos 2x divide 4 answer is done